नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gleeful study में। तो दोस्तों इस वीडियो में जो है हम लोग जो CCRAS Central Council for Research in Ayurvedic Science, ठीक है, जो उसका एग्जाम हुआ था SHIFT टू का, तो SHIFT टू का जो है देखिए यहाँ पे लिखा हुआ ना एल डी सी टू, देखिए लिखा हुआ है ना, तो SHIFT टू में जो एल डी सी का जो अभी एग्जाम हुआ था उसके जो जी एस के क्वेश्चन है, जो पच्चीस का पच्चीस क्वेश्चन जो है हम लोग देखने वाले हैं। देखिए यहाँ पे बुकलेट नंबर भी आपको दिया गया है, ठीक है, तो इसका आपको पूरा एक्यूरेट आंसर आपको पच्चीसों का पच्चीस मिल जाएगा। आपने जो भी अटेम्प्ट करके आया है तो आप उसको मिला सकते हैं, ठीक है, तो आपको सही आंसर ही मिलेगा। चलिए देखते हैं हम लोग जैसे क्या है, पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ आपका। देखिए पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है, देखिए यहाँ पे कोई भी व्यक्ति भारत के राष्ट्रपति के लिए चुनाव लड़ने के लिए पात्र है यदि उसने डैश की आयु पूरी कर ली, ठीक है, डैश की आयु पूरी कर ली, मतलब कितना उम्र हो जाना चाहिए, मतलब कहने का मतलब है a person is eligible to contest election as president of India if he has completed the age of, मतलब न्यूनतम आयु क्या है, राष्ट्रपति बनने का न्यूनतम आयु क्या है, तो न्यूनतम आयु जो है आपका पैंतीस साल है, पैंतीस साल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए अगर प्रधानमंत्री का पूछा जाता तो पच्चीस साल सही उत्तर होता, ठीक है, जो पच्चीस वर्ष दिया हुआ ऑप्शन सी में, अगर प्रधानमंत्री का पूछता तो, लेकिन यहाँ पे राष्ट्रपति का पूछा गया है तो इसलिए पैंतीस साल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है मैकमोहन लाइन डैश के बीच अवस्थित है। मैकमोहन लाइन डैश के बीच अवस्थित है, मतलब the McMahon line line lies between किसके किसके बीच है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भारत और चीन के बीच। भारत और चीन के बीच जो है मैकमोहन रेखा है। अगर यहाँ से पूछा जाता भारत और पाकिस्तान, तो भारत और पाकिस्तान के बीच तो आप लोगों को पता ही होगा रेड क्लिफ लाइन है, और भी लाइन है रेड क्लिफ के साथ साथ और भी लाइन है, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट देखिएगा ज़्यादातर पूछा जाता है जो जो रेड क्लिफ लाइन के बारे में ही ज़्यादातर पूछा जाता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच जो है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, दिया हुआ है भारत भारतीय संविधान में इनमें से कौन एक मौलिक अधिकार के रूप में शामिल नहीं है, माने कौन सा एक जो है फंडामेंटल राइट जो है हमारा नहीं है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा समान कार्य के लिए समान मजदूरी का अधिकार। ये हमारा कोई फंडामेंटल या मौलिक अधिकार ये आपका नहीं है। हमारे जितने भी मौलिक अधिकार, छः मौलिक अधिकार है, उनमें से ये नहीं है कि समान कार्य के लिए आपको समान मजदूरी मिलेगा, ठीक है, ये जो अधिकार नहीं है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन दिया गया है दो हज़ार बाईस का कॉमनवेल्थ का जो गेम है वो कौन सा शहर मेजबानी इसका करेगा, कहने का मतलब which city will host two thousand twenty two Commonwealth Games, ठीक है। तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, बर्मिंघम। इसका सही उत्तर है आपका बर्मिंघम, ठीक है। तो बर्मिंग बर, सॉरी बर्मिंघम में क्या होगा, दो हज़ार बाईस का कॉमनवेल्थ का गेम होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, देखते क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया आपका, भारत सरकार की निम्न में से किस योजना का उद्देश्य गरीबी रेखा के नीचे बी पी एल जो है महिलाओं को एल पी जी कनेक्शन प्रदान करना है। Which of the following Scheme of government of India aims to provide LPG connection to women below poverty line. ठीक है, बिलो बीपीएल का फुल फॉर्म क्या है? Below poverty line. तो ये जो स्कीम है, इस स्कीम का नाम है आपका उज्ज्वला स्कीम। आप लोगों को भी पता होगा, काफ़ी फेमस स्कीम है। इसी स्कीम के तहत देखिए गैस वगैरह मिलता भी है, ठीक है, जिसमें क्या है, जो बीपीएल जो है बिलो पॉवर्टी लाइन है, उनको इस स्कीम के तहत, उज्ज्वला स्कीम के तहत जो क्या है गैस का जो है कनेक्शन मिला था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, राष्ट्रीय एकता दिवस डैश की जयंती पर मनाया जाता है। National unity day is observed on the birth anniversary of, मैंने किनके जन्म दिवस पर हम लोग राष्ट्रीय एकता दिवस मनाते हैं? तो इसका देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ही, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। ये किस दिन मनाया जाता है ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इकतीस अक्टूबर। ठीक है, इकतीस अक्टूबर को ही हम लोग क्या करते हैं, मनाते हैं। जो राष्ट्रीय एकता दिवस जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल के उपलक्ष्य में जो मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, आधार संपर्क केंद्र का टोल फ्री नंबर क्या है? आपको पूछा जा रहा है आधार कार्ड की तरफ अगर आप सॉरी मैंने आधार को संपर्क करना है आपको, तो उसका टोल फ्री नंबर क्या होना चाहिए? तो उसका जो है सही आंसर है उन्नीस सौ सैंतालीस। ठीक है, अगर आपको कभी भी आधार में मैंने कॉन्टैक्ट करना है आधार कार्ड के किसी भी जानकारी के लिए आपको, तो आप इस टोल फ्री नंबर पर फ़ोन कीजिएगा, आपको पता चल जाएगा उन्नीस सौ सैंतालीस, वन नाइन फोर सेवन। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए क्या दिया है नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कौन करता है? राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कौन करता है? Who elects member of Rajya Sabha. तो ये कौन करता है? जो राज्य विधानसभा के जो चुने हुए सदस्य होते हैं, जो ऑप्शन डी एकदम सही उत्तर है इसका, जो राज्य विधानसभा के जो चुने हुए सदस्य होते हैं वही जो है राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव करते हैं। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन क्या है देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया आपका, भारत के संविधान के तहत अब कितने मौलिक अधिकार की गारंटी है, मैंने कितने मौलिक अधिकार भारतीय संविधान में दिए गए हैं? तो छः है, एकदम सही उत्तर है, यानी ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। हमारे पास छः मौलिक अधिकार दिए गए भारतीय संविधान में। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है, भारतीय संविधान के अनुसार कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता उन्मूलन से संबंधित है? ठीक है, जिसका सही उत्तर हो जाएगा मतलब आपका अनुच्छेद सत्रह इसका सही उत्तर हो जाएगा, जो अस्पृश्यता का उन्मूलन माने अस्पृश्यता की समाप्ति से संबंधित है। मतलब कहने का मतलब according to which constitution which article is related to abolition of untouchability, जो एक दूसरे को टच करना जो होता है ना उसी को कहते हैं अनटचेबिलिटी, उसको छुआछूत का बीमारी जो है जिसको खत्म करने का बात कर रहा है वो अनुच्छेद सत्रह है। ठीक है, अनुच्छेद सत्रह आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लोकसभा की सदस्यता, लोकसभा की सदस्यता सदस्यता के लिए न्यूनतम न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए, कितनी आयु होनी चाहिए? तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका 25 साल। 25 साल जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा कि अगर लोकसभा का सदस्य बनना है तो आपको न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए, 25 साल होना चाहिए। तो चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ हम लोग देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है। देखिए दोस्तों ये सतासी नंबर क्वेश्चन है जो SHIFT 2 में पूछा गया था कि जो मनिका बेदी है ना, ये मनिका बेदी नहीं, यहाँ पे बत्रा होना चाहिए, ठीक है। अब ये मनिका बेदी नाम से तो मैंने ऐसा पाया कि कोई प्लेयर तो पता नहीं, लेकिन आपको मुझे लगता है ये मनिका बत्रा होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बोला भी गया देखिए कि मनिका बेदी लिख दिया जिसने, मैंने किस खेल में उनकी उपलब्धियों और योगदान के लिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020, तो 2020 में जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है वो मनिका बत्रा को मिला है, जो कि टेबल टेनिस खेलती थी, जो कि सही उत्तर हो जाएगा आपका टेबल टेनिस, लेकिन मनिका बेदी दिया हुआ है तो इस पर आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी द्वारा गाया प्रसिद्ध भजन वैष्णव जन तो तने कहिए, ये जो भजन है किसके द्वारा रचित था, माने इसका रचयिता कौन थे? तो इसका सही उत्तर एकदम आपका हो जाएगा नरसिंह मेहता जी, ठीक है। नरसिंह मेहता जी के द्वारा, जो कि गुजराती थे, उनके ही द्वारा ये जो प्रसिद्ध भजन है इसको मतलब रचा गया था, जो वैष्णव जन तो तने कहिए। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं अब हम लोग। देखिए क्या दिया गया है, किस निर्माण कंपनी ने, किस निर्माण कंपनी ने भारत के संसद भवन निर्माण के लिए बिड जीती है? जो बिडिंग होता है ना, which which construction company has won the bid for the construction of India's new parliament building. जो नया पार्लियामेंट बिल्डिंग जो संसद भवन बन रहा है तो उसके लिए जो बिडिंग हुआ था, तो वो बिडिंग किसने जीता है? तो उसको जीता है टाटा ग्रुप ने, ठीक है। मतलब वो जो बिल्डिंग का जो निर्माण करने का काम है वो टाटा ग्रुप के हाथ में है, मतलब अब टाटा ग्रुप भी उसका निर्माण करेगी, ठीक है, बनाएगी उस, मतलब टाटा ग्रुप ही उसका बोली जीती थी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए क्या दिया है, इसके द्वारा प्रशीतन खाद्य संरक्षण में मदद करता। प्रशीतन खाद्य संरक्षण कहते हैं कि मतलब है जो रेफ्रिजरेटर होते हैं ना, तो उसमें क्या होता है, उसमें खाद्य संरक्षण जो होता है कैसे होता है, तो एक्चुअली क्या होता है उसमें जो जैव रासायनिक प्रतिक्रिया है उसका जो रेट होता है ना कम कर दिया जाता है। मैंने जैव रासायनिक प्रतिक्रियाओं की दर को कम करके जो होता है क्या करते हैं हम लोग, जो फ्रिज में जो खाद्य संरक्षण को करते हैं, ठीक है। तो चलिए खाद्य संरक्षण, खाद्य संरक्षण कहने का मतलब है जो फूड आइटम्स सब, सब जो है उनका बात किया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बोला गया है अधिकांश कीट कैसे श्वसन करते हैं, जो जो इंसेक्ट्स होते हैं, how do most insects respire, जो उनका श्वसन जो होता है कैसे होता है, तो अधिकांश कीट जो है श्वास नली द्वारा, जिसको इंग्लिश में कहते हैं बाई ट्रैकियल सिस्टम। जो ट्रैकिया होता है, जो इंसेक्ट्स होते हैं ना उनमें ट्रैकिया होता है, तो ट्रैकिया की मदद से ही वो अधिकांश जो कीट है श्वसन करते हैं। अगर स्किन से होता तो स्किन से जानते हैं आप लोग कौन कौन सा, जैसे हो गया मेढक हो गया, ये सांप हो गया, ये लोग जो है स्किन से ही करते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं।
अगला क्वेश्चन दिया है, डैश आंध्र प्रदेश का प्रसिद्ध नृत्य है। आंध्र प्रदेश का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये बहुत बार हर किसी एग्जाम में ही प्राय प्राय पूछ लिया जाता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी जो है आंध्र प्रदेश का प्रसिद्ध नृत्य है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए तिरानवे क्वेश्चन, भारत में डैश राज्य और डैश केंद्र शासित प्रदेश है, मतलब कितना इंडिया में स्टेट्स है और कितने यूनियन टेरिटरीज है। तो जानते ही अभी एकदम लेटेस्ट है कि 28 राज्य है और 8 यूनियन टेरिटरीज है, क्योंकि एक दमन और दीव और, और दादर और नागर हवेली को मिला के एक कर दिया गया, जिसका कैपिटल दमन रखा गया है। तो ठीक है, वो दोनों जब एक हो गए तभी 8 ही जो है आपका यूनियन टेरिटरी हो गया और 28 राज्य हो गए, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब मूव करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया आपको, आरटीजीएस का अर्थ है, माने आरटीजीएस मीन्स, तो आरटीजीएस का मतलब होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, यानी ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। Real time gross settlement RTGS का फुल फॉर्म होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया आपका, निम्नलिखित में से कौन सा राज कौन सा राजवंश और उनके संस्थापक का युग्म सही ढंग से मेल नहीं खाता। मतलब कहने का मतलब है यहाँ पे आपको दिया गया बायां में वंश, यहाँ पे वंश दिया गया, यहाँ पे संस्थापक दिया हुआ है। तो कौन सा वंश का संस्थापक कौन जो है मेल नहीं खा रहा, माने किस वंश के संस्थापक, जैसे गुलाम वंश कहा गया तो गुलाम वंश का संस्थापक क्या कुतुबुद्दीन ऐबक है? अगर है तो ये सही है। तो आपको बोलना है कि कौन सा नहीं है, तो ये तो पहला वाला तो सही होगा कि गुलाम वंश का है ही, कुतुबुद्दीन ऐबक है ही। तुगलक वंश का जो है गयासुद्दीन तुगलक है, एकदम सही उत्तर है। खिलजी वंश का जलालुद्दीन खिलजी, इन्होंने ही संस्थापना किया था खिलजी वंश का, एकदम सही है। लेकिन ये जो पहला अफगान सम्राट जो शेर शाह सूरी कहा जा रहा है ये एकदम गलत है, चौथा गलत है। नहीं, ऑप्शन चार आपका सही उत्तर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पहला अफगान शासक तो देखिए बाबर भी तो आया था, वो भी अफगानी ही था, तो उससे पहले तो बाबर ने किया था ना 1526 में, तो होना चाहिए यहाँ पे बाबर का, लेकिन यहाँ पे दिया है शेरशाह सूरी, जो कि ये गलत है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दिया हुआ है निम्न में से कौन सी दुनिया की सबसे लंबी नदी है, तो सबको पता है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, which of the following is world's longest river. सबसे लंबी नदी है नील नदी, ठीक है, जो मिस्र में बहती है, मिस्र में बहती है नील नदी, ठीक है, ये सबसे दुनिया की लंबी नदी है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है, मध्य प्रदेश में कितने राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है? जो मध्य प्रदेश है वो कितने राज्यों के साथ अपना सीमा साझा करता है? तो वो पांच राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है। कितने स्टेट्स के साथ? तो पांच राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। और मध्य प्रदेश जो है इंडिया का हार्ट कहा जाता है, क्यों? क्योंकि एकदम इंडिया के बीच में, इंडिया का मैप देखिएगा ना तो मध्य प्रदेश आपको एकदम बीच में दिखेगा, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। फैदोमीटर का उपयोग डैश मापने के लिए किया जाता है। Fathometer is use to measure. तो फैदोमीटर से क्या करते हैं हम लोग? समुद्र की गहराई मापते हैं। तो दिया देखिए ऑप्शन सी, महासागर की गहराई नापने के लिए। तो महासागर की गहराई नापने के लिए फैदोमीटर का यूज किया जाता है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिए क्या दिया है, भारत विदेशी मुद्रा भंडार को डैश की अभिरक्षा में रखा जाता है, मतलब the foreign exchange reserve of India are kept in the custody of, माने किनके संरक्षण में रखा जाता है, किनके कस्टडी में रखा जाता है, जो भी फॉरेन जो विदेशी मुद्रा है यानी फॉरेन एक्सचेंज है तो उसको रखा जाता है भारतीय रिजर्व बैंक, मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के ही संरक्षण में कस्टडी में रखा जाता है जितने भी विदेशी मुद्रा भंडार रहते हैं, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जो लास्ट क्वेश्चन है, क्या दिया गया है, लाफिंग गैस को आमतौर पे क्या जाता है, जो लाफिंग गैस होता है हंसाने वाली गैस, उसको कहते हैं हम लोग नाइट्रस ऑक्साइड। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत बार बहुत सारे एग्जामों में पूछा जाता है, तो नाइट्रस ऑक्साइड इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहा पूरा पच्चीसों का पच्चीस क्वेश्चन जो एकदम सही सही आपको आंसर बता दिया गया है। तो आप अपना मिला के आप कमेंट करके जरूर बताएं कि आपका कितना क्वेश्चन राइट हो रहा है और कितना क्वेश्चन रॉन्ग हो रहा है। आप जरूर से कमेंट करके बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।